नमस्कार कक्षा नू एक्सरसाइस 2.5 कोशन नमबर 4 इसका तीसरा भाग हम करेंगे माइनस 2x प्लस 3y प्लस 2z इसका होल स्क्यर इसको हमें प्रसार करना है तो जो सरफ समी का वो यूज होगी वो है तीन रख में हैं तो a प्लस b प्लस c होल स्क्यर जो a प्लस b प्लस c होल स्क्यर बराबर होता है a स्क्यर प्लस b स्क्यर प्लस c स्क्यर प्लस 2 a b प्लस 2 b c प्लस 2 c a के बराबर यहां से हम ध्यान से देखते हैं बच्चो a किसके बराबर आएगा पहली रखम यो की है माइनस 2x b किसके बराबर होगा बीच वाली रकम जो की है 3Y C किसके बराबर होगा आखरी रकम 2Z के बराबर ठीक है बच्चो तो हम यहाँ पर हम ABC की values put करेंगे तो हमारे पास आएगा देखो सबसे पहले है A square A है minus 2X minus 2X का whole square plus B B का square यानि 3Y का whole square 3Y का whole square plus C का square यानि 2Z का whole square ठीक है बच्चो यह 2 गोल वाला 2 है बिना गोल वाला Z plus उसके बाद है 2 AB, A किसके बराबर है minus 2X और B किसके बराबर है 3Y के plus 2BC 2 into B, B किसके बराबर है 3Y into C, C किसके बराबर है 2Z plus 2 into CA, C किसके बराबर है 2Z into A A बराबर है minus 2X के ठीक है बच्चो अब हमें इसको हल करना है देखे ध्यान से बहुत ध्यान से करने की जरूरत है नर्वस नहीं हो ना ध्यान से बस पूरी concentration से minus का square होता है plus 2 का square होता है 4 X का square होता है X square आगे plus 3 का square होता है 9 Y का square होता है Y square आगे है plus 2 का square होता है 4 Z का square होता है Z square ये समझ आगया होगा बच्चो अब आगे ध्यान से देखे आगे ये तीन रख में अलग हैं ये तीन रखमें अलग हैं और ये तीन रखमें अलग हैं पहले हम पहली तीनों को गुणा करेंगे देखो प्लस इंटू माइनस होता है माइनस माइनस इंटू प्लस होगा माइनस नंबर को नंबर से गुणा करो दो दूनी चार चार तीए 12 x², x, y बहुत ध्यान से करने के शुरूर रcuzते हैं ताकि हमसे गल्ति नहों आगे देखो पलस इंटू पलस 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 इंटू पलस पलस दो तिया छे शे दुनी 12 y इंटू जड्ड को जड्ड लोगा yz आगे पलस इंटू पलस पलस प्लस इंटू माइनस माइनस, ये छोटे-छोटे निशानों की गलतिया कही बार हो जाते हैं, इनका ध्यान रखना दो दूनी चार, चार दूनी आठ, Z इंटू एक्स होगा Z X, अब ये देखें ये X स्केर है, ये Y स्केर है ये Z स्केर है, ये X Y है ये Y Z है, ये Z X है, कोई भी रखन एक जैसी नहीं है, ये आपस में प्लस माइनस नहीं होंगे यही इसका प्रसार है हर एक कोशन में हम यही फार्मूला यूज़ कर रहे हैं, यही सर्बसमी का यूज़ कर रहे हैं, A प्लस B प्लस C हो स्केर बराबर है बोलो मेरे साथ A² प्लस B² प्लस C² प्लस 2AB प्लस 2BC प्लस 2CA इस फार्मुले को आप याद कर लो धन्य बाद